तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने कुछ टॉपिक्स को देखा था तो आज चलते हैं पार्ट टू ऑफ हिमाचल प्रदेश एकॉनमिक सर्वे टू थू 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 तरह की क्रॉप्स पाई जाती हैं जो नॉमली हमारी नैशनल लेवल के उपर हम लोग आज वोग फेमारी फ्यार्ट पार्ले और फीकर्द को यहां में तो त्रौने के बात करूं गा तो यहां पर पिरखेंडनियों đếnfahr घ्रीय पर फंटिय मिसानल लेवल करा किसिन में गार्बे घ्रा वोग है। तो आप लोगों को बहुत जादा देखने को बिल रही है पहले तो देखिए इस specific जो table है उसको हम लोगों ने read किस तरह से करना है देखिए जो इसका parameter है वो यह है आपका thousand metric ton की बात करते हैं अब सवाल आएगा कि food grain production उसको हम कैसे measure करेंगे metric ton में metric ton का मतलब क्या रहता है अस memorize करने है तुमसे पूछा जाए कि 2018-19 में टोटल food grain production कितना था तो टोटल food grain production तुमारा था 1692,000 metric ton और अगर इसको मैं लाख में convert करूँगा तो केतना रह जाएगा तुमारा 16.92 lakh metric ton अब देखिए तुमारे economic survey में जो table है उसके अंदर 1000 metric ton में information को show किया गया है लेकिन जो उनका text है जो language लिखी गई है वहाँ पे lakh metric ton में जो है वो तुमारा जो total production है food grain production है उसको measure किया गया है तो तुम लोग दोनों में त्यार रहिए data तो बही रहेगा 1000 में 1692 आ जाएगा और जब लाक में उसकों convert करेंगे तो वो कितना आ जाएगा आपका 16.92 lakh metric ton उसी तरह से अगर 2019-20 की बात की जाएगी तो उसमें थोड़ा सा उमीद कम है क्योंकि climatic factors जो थे वो हिमाचल परदेश के लिए जादा favorable नहीं रहेते especially जो आपकी मक्की की production है या गेहूं की production है उसके लिए तो अगर आपसे पूछा जाएगी 2019-20 की जो tentative estimated production है वो कितनी है वो आपकी है 1636,000 metric ton यह इसको मैं कह सकता हूँ 16.36 lakh metric ton दूसरी चीज़ आप ध्यान रखिए कि जो total हमारी यहाँ पर production है मैं सिर्फ इन दो सालों को जो है वो pick कर रहा हूँ क्योंकि यह latest है इस survey का updation है तो यहाँ से देख लीजिए जादा possibility 18-19 का आने की है और 19-20 भी पूछा जा सकता है सबसे जादा production हमारे हिमाचल के अंदर है मक्की की जो की 771,000 metric ton हुई है 2018-19 में दूसरे नंबर पे जो production है वो है 682 metric ton की और तीसरे नंबर पे जो आपकी production है वो है 146,000 metric ton की तो यह 3 important crops को आप लोग ध्यान रखना और इनका कितना कितना total production रहा है इसको भी आप लोग थोड़ा सा idea ले लीजिए क्योंकि जब option आएगा तो आपके लिए eliminate करना comparatively थोड़ा सा आसान रहेगा उसी तरह से 2019-20 का जो हमारा tentative production idea है वो भी सबसे ज़्यादा मक्की का है that is 760,000 metric ton देन आपका second number पे गेहूं का है wheat का है that is 670,000 metric ton और तीसरे नंबर पे आपका rice का है चावल का है that is 134,000 metric ton देखिए ध्यान रखना no doubt हमारे हिमाचल में बहुत ज़्यादा बारिश होती है लेकिन उसके बावजूद चावल इसलिए ज़्यादा produce नहीं किया जाता है क्योंकि चावल के लिए flat fields चाही होती है plain खेट चाही होती है क्योंकि starting में आप लोगों को idea रहेगा आप सब भीमाचल के ही लोग है या अगर बाहर के भी सुन रहे हो तो हिमाचल जो है उसकी topography थोड़ी सी हिली है तो यहाँ पे तुम्हें बहुत लंबी flat fields नहीं देखने होना चाहिए या जहाँ पे water के availability जाद है वहाँ पे चावल जादा होना चाहिए और normally rice की production मौनसून टाइम पे ही करते है वहाँ पे हिमाचल में बहुत अच्छी बारिच होती है लेकिन उसके बावजूद क्योंकि topography हमारी favorable नहीं है तो यही कारण है कि चावल उतना जाद produce नहीं हो पाता है वैसे आपके गावों में आप लोगों ने देखा है कि मौनसून के टाइम पे बरसातों में आज भी चावल जो है वह उसको produce के जाता है लेकिन हमारी जो जादा dependency है वो मक्की के उपर है मेज के उपर है जिसको हम मौनसून मंत में जो है वो एक तरह से harvest कर करते हैं या उन्हीं दौरान खारी गर्मियों वाले मौसर में उसको सो करते है तो यहां पर थोड़ी से information को आप लोग ध्यान रखे उसके साथ सब पोटेटो और वेजिटेवल एंड जिंजर जो commercial crops 3 important है उनके बारे में भी यहां से आप लोग देख सकते हो यहां पर जो ट 2.14,000 metric ton estimation अगेन हर तरह हर चीज के उपर negative impact पढ़ रहा है यह हर चीज की production हिमाचल परदेश में 2018 के मुकाबले 2020 में कम है क्योंकि 2018 में production जो थी वो हमारी वैसे भी comparatively बहुत जादा हो गी थी जैसे देख लीजे यहां पर 17-18 के मुकाबले बहुत जादा जो था वो हम लोग ने देखी दी तो दो कारण है एक तो 18-19 में जादा bumper crop होगी और दूसरा कारण है कि 18-20 में जो हो climate ने बहुत जादा साथ हमारे किसानों का नहीं दिया जिसके कारण हिमाचल में production हम लोगों को बहुत जादा देखने को नहीं मिली तो देखे थोड़ा सा factual तो है लेकिन जै production कितनी है और total rice की production कितनी है 2018-19 और 19-20 में इस information को आप लोग memorize कर सकते हैं पिर चली आगे अगला जो है वो agriculture से related schemes के बारे में discuss कर रहा हूँ जो agriculture से related schemes है कुस schemes आपके बहुत पुरानी है बहुत पहले से launch की गई थी कुस schemes आपकी last year launch की गई है इन schemes को थोड़ा सा में discuss यहां पर एक चीज में पता देता हूँ कि जब भी आपका economic survey आता है तो उसमें हिमाचल से related schemes के बारे में में mention किया जाता है और साथ में जो national level की schemes है उनके बारे में में mention किया जाता है तो मैंने यहां पे जो हमारा lecture है उसका जो orientation है वो हिमाचल specific schemes के उपर जादा रखा है क् जो बाकी schemes हैं उनको हम लोग normally भी जब economy या economic survey इंडिया का देखते हैं या जो economic policies देखते हैं economic programs देखते हैं तो वहां पे हम उनको cover कर लेते हैं तो मेरा main और चित्ते यही है कि अगर हिमाचल के उपर specific questions आज़े तो आप उसको easily address कर सको अब देखिए सबसे पहले एक scheme की बा काफी ज़्यादा pests या काफी insects और कभी कभी फसलों को बिमारिया लग पड़ती हैं फसले आपके पीली होनी शुरू हो जाती हैं जिसके कारणर जो हमारा किसान है उसको बहुत ज़्यादा नुक्सान होता है तो basically जो तुम्हारा plant protection program है उसको launch करने का main objective यही है कि लोगों को aware किया जा सके फसलों की बिमारियों के बारे में फसलों के उपर जो insects या pests है उनको किस तरह से control किया जा सके अब जो गरीब परिवार हैं जो आपके small and marginal farmers है और वो farmers जो backward areas को belong करते हैं उसके साथ साथ वो farmers जो SC, STs या IRDP families को belong करते हैं उनको सरकार ने जो है वो इस particular scheme के अंद fertilizer लेना है या chemical लेना है जिससे वो insects pests या जो disease है उनको रोकना चाहता है तो सरकार जो है उसको 50% का subsidy परदान करेगा या जो आपका total जो cost रहेगा जिसे for example अगर कोई chemical 100 रुपे का है तो उसको जो वो 50 रुपे ही farmer को pay करना पड़ेगा अगर वो in specific चारपांच categories को जो है वो belong जो chemicals है वो कितनी percent cost के उपर मिलेंगे या कितना percent जो वो सरकार के दोरा जो है उनको subsidy प्रवाइड किया जाएगा तो कितना percent का cost होगा उनका 50% का या 50% का दूसरा आजिए दूसरा आपका important program है that is your soil testing laboratories आप सब लोगों ने देखा होगा कि हमारे यहाँपे soil health cards बगरा बनने soil health या soil testing laboratories का मत्तब है कि यहाँपे पूरे रज्य के अंदर हर एक डिस्ती के अंदर चेक किया जाएगा कि soil में कौन-कौनसे nutrients जो है उनकी ज्यादा मात्रा है कौनसे nutrients की कमी है और कौनसी crop हम वहाँपे sow कर सकते हैं कौनसी crop अगर आप लोगोंने वहाँपे sow करनी है बोनी ह तो उसके लिए जो है वो कितना या कौनसा जो है वो fertilizer या कौनसे nutrients जो है वो आपको soil के अंदर डालने पड़ेंगे तो एक मैं कहीनत कहीं यह आपकी जो soil testing laboratories हैं का यही objective यही औचित्या है एक चीज़ धियान रखना यह laboratories जो है वो आपको almost हर district के अंदर देखने को मिलेगी स इसका नाम है lawland speaking और एक और चीज़ धियान रखना यहां पर एक चीज़ mention की गई है कि soil testing services has been included अंडर हिमाचल प्रदेश government public service act 2011 अब सवाल यहां पर आता है कि जो हिमाचल प्रदेश government public service act 2011 है यह है क्या लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ discuss कर लेता हू देखे एक चीज़ धियान रखना कि हिमाचल प्रदेश government public service act कब पास हुआ था काफी पार इस तरह के सवाल आपके पूछे जाते हैं जिनको हम political questions consider करते हैं वो पास हुआ था आपका 2011 में देखे हिमाचल प्रदेश government public service act का मतलब क्या है कि यहां पे कुछ services जो है वो government के दो पारा notify की जाती है जैसे for example उन्होंने notify कर दिया कि आपका जो smile health card है वो within 60 days बनेगा तो 60 दिन का time period आपको मिल गया है तो इसको मतलब है कि हमाचल प्रदेश government ने इस specific service को guarantee दे दिया कि 60 दिन के अंदर अदर जो आपका card बनेगा उसी तरह से माल लो राशन card है तो वो time दे द आज अगर आप request करोगे तो कुछ दिनों के अंदर अंदर जो है वो आपको वो deliver होके मिलेगा ही मिलेगा वैसे इस act के अंदर जो है वो चीज लिखी गई है कि minimum आपका 30 से लेके 45 दिन तक जो है वो किसी specific services का time bound हो सकता है या time period हो सकता है जिसके अंदर आपको वो services जो वो provide करनी है जो soil health cards है उनका आपका 60 दिन का time period जो वो specific act के अंदर लिखा गया है इस act के अंदर इस particular time पे total 188 188 services है और 27 department जो वो specific act के अंदर आते हैं clear है तो यह थोड़ी सी factual information इसको memorize कर लेना याद करना इस survey के अंदर तो नहीं थी लेकिन फिर भी आपको इस तरह की extra information के बारे पस एक चीज़ ध्यान रखो आप कि जो area है total हमारे राज्य में हमारे हिमाचल में वो कितना है टी के अंदर टी production के अंदर वो आपका है 2311 hectare हिमाचल के अंदर 2311 hectare area जो है वो टी development के अंदर आ रहा है और उसके साथ साथ अगेन यहां पे भी आपकी small and marginal farmers हैं उनको 50% के subsidy ज जाती है अगला देखिए अगली scheme है that is मुख्यमंतरी नूतन poly house यूजना अब सबसे पहले तो सवाल आता है कि what is the meaning of poly house तो देखिए आप सब लोगों ने असान भाशा में देशी भाशा में सुना होगा green house हम बोलते ना कि green house लगाया हुआ इसने अब देखिए green house का एक type poly house, poly house के अंदर जो हम लोग polyethylene को use करते हैं, polyethylene को use करते हैं, green house बनाने का main objective रहता है क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि हमारे जो fruits हैं, हमारे vegetables हैं वो खराब हो जाते हैं बहुत जल्दी अगर normally उनको हमने खेत में सो किया हो और उसके साथ साथ कभी climate का impact भी है उनके उप ग्रीन हाउस लगाया जाते हैं जिनको उपर से cover किया जाता है, एक sheet के थूँ कवर किया जाता है, अब देखना ये sheet जो है वो plastic की हो सकती है, मतलब polyethylene की हो सकती है, ये sheet जो ग्लास की हो सकती है, तो green house के अलग लग types हैं, वो glass के हैं, वो polyethylene के हैं, तो जो sheet या जो आपका green house जिसमें polyethylene sheet को use किया जाएगा, सिर्फ इसलिए ताकि proper photosynthesis हो सके, और आपके अलग अलग तरह के जो plants हैं, या fruits हैं, या vegetables हैं को हम लोग produce कर सके, उसको हम लोग कह देते, that is poly house यूजना, तो सरकार ने, क्योंकि आप सब लोगों को पता है, government of India का एक main objective है, कि 2022 तक आते आते हमारे जो farmers हैं, उनकी income को दुगना करना है, double करना है, तो उसी संधर्ब में, उसे context में इस specific scheme को जो हो launch किया गया है, क्योंकि हिमाचल परदेश में है, जो agriculture, normal agriculture है, वो उतना जादा favorable नहीं है, यही कारण है, हम लोगों को horticulture के उपर या इस तरह का green houses हैं, या poly houses हैं, उनके उपर जादा जादा जो है, वो dependency शो करने ही पड़ रही है, सरकार ने इस specific scheme को 2019, 2020, 2019 और 2020 में launch किया था, इस scheme के अंतर का, या इस scheme का मेन जित्य था, कि हिमाचल परदेश के अंतर जो है, वो 5000 total poly houses, जो हम लोगों ने बनाने हैं, और उसके साथ साथ, total 85% subsidy, जो है, वो सरकार क लेके 2023 तक, 2023 तक, ठीक है, चार सालों के लिए, इस scheme के अंदर 85% subsidy, जो है, वो सरकार के दोरा दी जा रही है, मतलब 85% खर्चा जो है, वो आपकी सरकार बियर करेगी, तो उसी संधर्म में, या उसी लिए यहाँ पे जो है, वो mention किया गया था, कि इस scheme को, जो है, वो सरकार न है, इतना 78.59 लाक रूज जो था, वो last time एप्रूव किया था, और इसका जो funding होगा, वो आपका नवाड करेगा, आप सब लोगों को पता होना चाहिए, नवाड के पास एक fund रहता है, RIDF, that is Rural Infrastructure Development Fund, तो RIDF जो है, इस fund को अलग-लग शित्रों की development के लिए लगाया जाता है Especially जो Rural Areas में, चाहिए वो Agriculture है, चाहिए आपका Credit है घाओं के अंदर, लोगों को परदान के जा सके, वहाँ से नवाड जो फंडिंग प्रवाइड करता है, तो ये पैसा भी नवाड के पास जो है, वो इन्होंने Approval के लिए Submit कर दिया है, जैसे नवाड अप्रूब करेगा ये पैसा जो है, वो हमारे इमाचल को मिल जाएगा, उसके साथ, उसके साथ, नेक्स्ट आपका जाएगा, that is your, नेक्स्ट आपका अगली स्कीम है, that is उत्तम चारा उत्पादन यूजना, ये तो नाम से पता चल रहा है, वैसे ये स्कीम 2015 में लाउंच की गे थी, थोड़ी स इतना जादा तो हम उनकी quality को improve करेंगे, उतना ही जादा जो लाइफ स्टॉक है, जो तुमारी भैंसे हैं, गाएं हैं, वो उतना ही जादा दुधारू या उतना ही जादा दूध जो है, वो आपको देंगे, जिसके कारण कहिना कहीं जो किसान हैं, उनको भी फाइदा जाएं, नेक्स अगला स्कीम आपका है, that is मुख्यमंतरी खेत सरंक्षन यूजना, नाम से पता जल रहा है, मुख्यमंतरी खेत सरंक्षन यूजना का मतलब क्या है, कि जो आप लोगों ने देखा है कि हमारे यहाँ पर गाउं में क्या रहता है, कि खेतों के आसपस बंदर आ जा रहे हैं, या कभी-कभी सूर आ जा रहे हैं, तो किस तरह से उनको जो है, वो खेतों के अंदर आने से रोकना है, और नॉमली हमार्चिल पर देश में यह चीज हर जगा देखी जाती है, तो यहाँ पर सबसे बेस्ट सल्यूशन क्या है, कि मान लो किसी का खेत है, किसी इस फैंस है, उसके पास जो जानवर है, क्योंकि जो सूर वगएरा है, वो तो उस फैंस को एजली तोड़ देगा, तो इसके अंदर जो है, तो इसके लिए जो एनरजी आएगे, उसके लिए अलग-अलग निरवाई एरियाज में सोलर पैनल्स बनाएगे हैं, वो सोलर पैन वो टोटल सबसीडी आपकी है, कितनी? 80% सबसीडी जो है, वो सरकार के दोरह दी गही है, 2019-2020 में 35 करोड रुपीज जो तो वो सेंक्शिन किया गया था, और ऐसा उमीद है कि कम से कम 2000 हेक्टर की जो लैंड है, उसको फैंस किया जाएगा, जहां पे सोलर फैंस जो हैं, सोलर जो हैं, उनको यूस किया जाएगा, अगली स्कीम तुम्हारी है, मुख्य मंतरी किसान एवं खेती हार मजदूर जीवन सुरक्षा यूजना, देखे पहला चीज, आप लोगों को ज़्यादा रट्टा मारने के अब शक्ता नहीं है, नाम से चीज़ों का पता चलता है, मु आइफ इंशूरेंस का जो है, वो एक तरह से प्राबधान है, अब एक चीज़ ध्यान रखना, यह जो स्कीम है, यह उन लोगों के लिए है, मान लोग, कभी-कभी आप लोग देखते हो कि हमारे यहां पे, जैसे कभी ट्रेक्टर चलाते चलाते, जो है, वो किसी जो फार्म हैं कि हमारे यहां प्रोटेश में अतने ज़्यादा लेवरर्स तो आप लोगों को नहीं देखने को मिलते हैं, तो इस स्कीम के अंतरगर जो है, वो उन लोगों को प्रोटेक्शन दी गई है, कि अगर कल को खेती करते हुए, कोई भी उनको प्रॉब्लम आती है, चाहे वो चाहे उनकी डेथ हो जाती है, तो उनके परिवार को जो है, वो कुछ पैसा सरकार के द्वारा दिया जाएगा, और एक कंडिशन यहां पे है कि जो भी काम करने वाला होगा, वो 14 साल से कम एज का नहीं होना चाहिए, not less than 14 years, 14 साल से कम का बच्चा जो है, वो खेतों में जिन्दगी में कभी काम ही नहीं कर सके कर पाएगा, उसको डेढ़ लाक रुपया प्रोवाइट किया जाएगा, और पार्शल डिसेबिलिटी हो जाते है, जैसे माल लोगी कांगली कट गया या कुछ है ना, थोड़ा सा चल तो सकता है, लेकिन धंग से नहीं चल पाएगा, अगर पार्शल डिसेबिलिटी हो जाएगा, तो उसके लिए जो है, वो 50,000 रुपीज, 50,000 रुपया जो है, वो सरकार के द्वारा सेंक्शन किया जाएगा, clear, easy, problem तो नहीं है, next आ गया, that is lift irrigation and जो आपका borebel scheme है, तो इसको एक बार आप लोग रीड कर लेना, यहाँ पे 9.91 करोड जो है, वो पुरदान किया गया है, समझाने वाला कुछ है नी, इसमें, next देखिए, that is your, सौर सिंचाई यूजना, सौर सिंचाई का सिंपल सा मतलब है, कि किस तरह से, जो हमारे, आप लोगों ने देखे होंगे न, गरों में पंप यूज करते हैं, जहाँ पे हम electricity को, जो है, वो directly link करके, पानी जो हो, यहाँ से वहाँ ट्रांसफर करते हैं, तो यहाँ पे जो pump, यहाँ जो हम lift irrigation करते हैं, lift में क्या है, कि जैसे आपने देखाऊगा, कि माचल में maximum जगा पे वैसे ही, जो है, वो water supply परदान की जाते हैं, जैसे मानलो कोई, आपकी नदी बहरी ह है, जिसको देशी भाशा में तुम खड कहते हो, तो वहाँ से तुम लोग ने देखा होगा काफी गाओं को, काफी शेहरों को जो है, वो पानी जो है, वो आपका ट्रांसपूर्ट होता है, clear है, तो जब तुम मानलो pump के थ्रू जो है, वो water को pick करोगे, तो वहाँ पे जो है वो पानी जो आपका pump है, वो solar energy के उपर काम करे, clear, तो यहाँ पे सरकार ने जो है, वो अलग-लग तरह की subsidies का प्रावधान किया, वैसे moral ऐसे collective के लिए नहीं है, यह सिर्में आपको example के रहा था, यह individual farmers के लिए है, तो अगर कोई small and marginal farmer है, last lecture में हमने डिसकस किया था है, small farmer क् और हमाचल परदेश में कितने small and marginal farmers है, उनको 90% assistance परदान की जाएगी, clear, जो आपके medium and big farmers है, उनको जो है, वो 80% तक assistance प्रवाइड की जाएगी, और अगर मालो 5 लोग मिलके, जो है, वो solar pumping machines लगाना चाहते हैं, अपनी पूरी community के लिए, तो उनको जो है, वो 100% assistance जो है, वो 5,850 solar agricultural pumping set जो हैं, उनको किसानों के लिए available कराए जाएगा, तो यह चीज़ देखें, धीरे-धीरे हब क्योंकि हिमाचल परदेश में, जो हिली areas है, वहाँ पे भी तुम्हारा solar energy का potential जो हो बहुत ज़ादा है, तो यही कारण है कि कहें अब हम लोग हाइडल से shift कर रहे हैं wind के लिए उतने जादा favorable situations जो हैं, वो हमारे राज्य के अंदर नहीं है, तो there is a possibility कि हम लोग solar और हाइडल तो हमारे पास है ही, लेकिन हाइडल का तुम लोगों को पता है कि हाइडल के जो consequences है, environmental consequences है, displacement लोगों की हो रही है, वो थोड़े से negative है, पर चलो एक खासियत है हमारे रज्य की, कि यहाँ पर आप लोग देखो, छोटे-छोटे मेगावाट के, दो मेगावाट का, पांच मेगावाट का, छोटे-छोटे power projection है, वो हम लोगों को देखने को मिलते है, clear, चलिए चलिए, जल्दी चलते, next, अगल आ जाएगा, that is, जल से क्रिशी को बल्योजना, तो जल से क्रिशी को बल्योजना, इस स्कीम का मेन अब्जेक्टिव क्या है, कि चेक डैम बनाये जाएं, और पॉंड्स बनाये जाएं, ताकि किसान जो है, वो irrigation के लिए पाने को यूज़ कर सके, तो चेक डैम तो आई थिंक आप लोगों को पता होगा, जैसे मालोग लोग खड बह रही है, यह एक नदी बह रही है, तो तुम लोग क्या करोगे, यहाँ पर कुछ, मालोग 2-3 मिटर का जो है, वो एक चेक डैम बना दोगे, अब पानी आएगा, तो पानी यहाँ थोड़ देर के लिए रुख जाएगा, और बाक्या का ज्यादा ओबर फ्लोगा वो पानी जोब इसको क्रोस करतेगा, तो यह जो वाटर आपका रुखा है, इसको किसान जो है, वो इरिगेशन के लिए यूज़ करेंगे, और नॉर्मली एक चीज़ देखिए, जब आप लोग हमाचल में खेटी देखते हैं, तो मैक्सिमम जो खेटी है, वो तुमारी वैली इसको करेंगे, तो वहाँ पे जो है, वो इस तरह के पॉंड या चेक्डाम बनाना कहीं कहीं, इरिगेशन के लिए नैचरल भी है, बहुत जादा खर्चा भी नहीं आएगा, और सबसे बड़ी बात यहाँ है, कि जो पूरे का पुरा खर्चा है, 100% कॉस्ट जो है, वो सरका को बियर करने पड़ेगी, क्या सरकार बियर करेगी, ताकि पूरे के पूरे की पूरे कॉमिनिटी या जो हमारी फार्मोर्स है, उनकी इंकम को इंक्रीज के जा सके, एक सी ध्यान लखना, बैसे चलिए नोड आउट हम प्री के ओपर जादा फोकस कर रहे है, लेकिन कल को रहते हैं, फार्मोर्स की इंकम को दुगना करना, डबल करना, वो इंकम तभी दुगनी हो सकती है, जब रज्योस को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि अग्रिकल्चर जो है, वो तुमारा स्टेटलिस्ट का सबजेक्ट है, तो उसी तर्ज के उपर हिमार्चल परदेशन है, इन स जादा एरिया इरिगेशन के बाहर रहेगा, उतना ही अनप्रडिक्टिबिल्टी रहेगी एग्रिकल्चर के उपर, और क्लाइमिट जो है, वो जादा अपना इंपक्ट डालेगा, कि कलको बारिश नहीं हुआ, तो आपका एग्रिकल्चर जो है, वो जादा प्रड्यूस न उनके उपर ज़्यादा में फोकस करते हैं, और हमारे यहां पर बहुत बड़ी पंजाब और हर्याना की तरह अगरिकल्चरल फील्ड नहीं है, तो यही कारण है कि शायद हिमाचल में आप लोग ग्रेन प्रड़क्शन उतनी जादा नहीं कर सकते हो, लेकिन हमारा जो हमाचल ने जो वो ग्रो किया है, 1950-51 की अगर मैं बात करूंगा, तो हमाचल का जो टूटल एरिया अंडर हॉटिकल्चर एंडर फूरूट प्रोड़क्शन था, क्योंकि फूरूट मेजर प्रोशन है हमारा, जो अंडर फूरूट प्रोड़क्शन था, वो 792 हेक्टेर था, और अगर मैं 2018 की बात करूंगा, तो अब देखो कितना है, दो लाक बत्यस अजार 149 सेक्टर, 2,32,139 हेक्टेर, तो तुम लोग देख लो, तो एक फेक्ट तो आप लोग यह याद करोगे, दूसरा फेक्ट याद रगरो करोगे, कि टोटल जो फूरूट प्रोड़क्शन ह हिमाचल परदेश के अंदर 2018 में, वो कितनी है, वो आपकी है, 4.95 लाक टन, और अगले आगी में अगर मैं बात करूंगा, तो यह आपकी है, 7.07 लाक 2019-20, जो कि दिसंबर तक का डेटा है, क्योंकि सर्वे आपका जनवरी के आसपास कमपाईल हो जाता है, तो तीन मिहनों का डाटा फिर अगला जब सर्वे आएगा, तो इसमें 2019-20 के बारे में हमें ज्यादा च्छे दंग से पता चलेगा, तो यहाँ पे 2018-20 का डाटा हमारे पस परफेक्ट है, तो यहाँ पे तुम लोग मैं याद कर लेना, कि टोटल फ्रूड प्रूड प्रूड़क्शन आपकी ह तो फ्रूड प्रूड़क्शन के अंदर आ गया है, तो पता ही होगा, आप लोग को किसको कहते है, खुम्ब विकास, खुम्ब का मतलब यहाँ पे है, कि मश्रूम कल्टिवेशन जो है, उसको किस तरह से आपके राज्य में इंक्रीज किया जा सके, अगला है मुख्य मंत्र ग्रीन हाउस रिनोवेशन स्कीम, कि जो आपके पुराने पोली हाउसे हैं, उनको किस तरह से फिर से रिन्यू किया जाए, उसके लिए जो है, वो सरकार के दोरा लाँच की गई है, और एक करोड रुपया जो है, वो इसको सैंक्शन किया गया है, और बीस करोड रुपया सै सैंक्शन किया गया है, अगेंस दी एंटी हेल नेट्स, जो आप लोगों ने देखा कि ओले से हमारी फसल जो बहुत दा ब्रवाद होती है, तो कही ना कि जो हेल स्टॉर्म जब आ रहा है, तो उस पटिकुलर टाइम पे किस तरह से अपने जो फील्ड से उनको बजाय जा सक उसके लिए 20 करोड से सरकार ने संक्शन किया है, देखिया अर इतना स्पेसिफिक इंफर्मिशन तो शायद नहीं पुछा जाएगा, लेकिन अगें फिर भी आप लोग टाइम है, आप लोगों के पास बार बार मल्टिपल टाइम रिवाइस करते रहे हैं, आप लोगों के सब फील्ड है, इसी के अंदर होटी कल्चर के अंदर जिसमें फ्लार की उपर में फोकस किया जा रहा है, तो देखें जिस तरह से हमने फ्रूट प्रोडक्शन या फ्रूट के अंदर जो टोटल अगरिकल्चर दे रिया है, उसको डिसकस किया, उसी संधर्म में आप लोग कि टोटल फ्लार्स के अंदर आपका अरिया कितना है, 493.47 हेक्टेर, और हिमाचल के अंदर फ्लार कल्टिवेशन को प्रमोट करने के लिए, मौडल फ्लार कल्टिवेशन सेंटर्स बने हुए हैं, यह याद रखोगे सब लोग, यह इस तरह की इंफोर्मेशन बहुत इंप लोग को पता है। इसके साथ जो आपकी कोपरेटिव सोसाइटीज है, 9 फार्मर कोपरेटिव सोसाइटीज भी काम कर रही है, तो एक थोडि से इंफोर्मेशन इसको भी ध्यान रखना कि कौन कौन से जो रज्ये हैं, यापके रज्ये के अंदर आपकी स्टेट के अंदर नहीं है जिनका में इंपॉइमें जो लक्षय है वो है राज्य के अंदर स्टेट के अंदर फ्लार कल्टिवेशन को प्रमोट करना चले अगला अग्रिकल्चर यह भी लाइब स्टॉप भी आपका अग्रिकल्चर का ही पार्ट माना जाता है देखें तो 1981 से पहले अग्रिकल्चर मीन्स ओनली फूट ग्रेंड ठीक है उसके बार दिनों ने जो अग्रिकल्चर की डेफिनिशन ती इसको रीडिफाइन किया लाइफ स्टॉप है फोरेस्ट्री है फिश्रीज है यह सब कुछ जो है वो आपका होटिकल्चर है यह सब कुछ जो है तो आपका अब इस पटिकुलर टाइम पर एग्रिकल्चर की डेफिनिशन में आता है तभी हम कहते हैं अब देखिए अगर मैं लाइफ स्टॉक्स की बात करूंगा तो लाइफ स्टॉक्स में यहां पर छोटा सा इंफॉमेशन है कि टोटल मिल्क प्रोडक्शन कितना हुआ टोटल मिल्क प्रोडक्शन आपका हुआ 14.60 लाक तन और देखिए यह थोड़ा सा डेटा है इसको याद लेना कितना हुआ आपका 14.60 लाक तन और पर कैपिटा अबिलिबिलिटी पर ग्राम की अगर बात की जाए पर डे की बात की जाए तो हमाचल परदेश के अंदर हर ए बूध जो हो आपको अब लेवल है एक नेक्स्ट आपका है दूसरा देख लेज़े जो वूवल आपको मिला वो कितना है जो बूल आपको मिला वो आपका है 1503 टन जो एग्स टोटल है जो आपका बीट है वो सारे का सारे इंफोर्मेशन जो यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है यह जो चार्ट आपका बना है जिसमें लिखा है कि टोटल मिल्क प्रडक्शन टोटल मिल्क प्रडक्शन जो है वो हिमाचल परदेश के अंदर कितनी है फिर से रिपीट करो वो आपकी है 14.60 और जो पर कैपिटा अबिलिबिलिटी है वो आपका है 584 ग्राम बें नेक्सट दूसरा यह यह देखे यह बहुत इंप्रॉटन है यह जो आपकी स्लाइड यहां पे शोग हो रही है यह काफे काफ़ेवेंड और काफ़ cooler है जो आपकी शीप की quality या उसके वूल की quality उसके उन की quality को improve करने के लिए government के sheep breeding form है ये याद रखेंगे कहां कहां है जोरी जोरी कहां पे है शिमला में ताल ताल आपका कहां पे है हमिरपूर में और तीसरा आजाएगा करचम करचम आपका कहां पे है कि नौर में दूसरा जहान रखना one ram center at नगवाएं नगवाएं जो है वो आपका कहां पे है district solan में I think सब लोगों को पता होगा आप में से कि जो नगवाएं है उसका या सॉरी जो आपका rams है वो क्या होते है देखो आप लोगों ने देखा होगा ना उसको जो है वो आप लोग राम्स कहते है तो उनका जो breeding center है वो भी बनाया गया है आपका कहां पे नगमाएं नगमाएं आपका कहां पे है मंडीट स्टिक के अंदर उसके साथ साथ आप लोगों ने सुना होगा अंगूरा rabbit देखिया अंगूरा rabbit जो है यह सबसे पुराना domestic rabbit जो है वो consider किया जाता है यह आपका टर्की के अंदर एक जगा है यह आपका अंकारा वहां से जो है वो बिसिकली rabbit जो है वो आपका originate हुआ है तो अंगूरा rabbit जो है उसकी खासित कहा है कि इसका जो fiber होता है जो इसका बाहर का जो उन वगएरा है वो बहुत जादा soft होती है और साथ में बहुत जादा strong भी होती है strength भी उसकी बहुत जादा होती है तो कहिना कि सर्दियों में जो है वो उसको हम warmth के लिए use करते हैं तो अंगूरा rabbit farms जो है वो आपके बने है कंडवारी कंडवारी आपका कहा है कांगड़ा में और साथ में आपके बने है नगवाएं नगवाएं आपका कहां पर है मंडी में ताकि इन specific अंगूरा rabbits को जो हम लोग हमाचर परदेश के अंदर distribute कर सके तो यह slide I think सबस्दा relevant है इसमें आप लोग देखो total milk production कितना है और उसके साथ साथ जो है वो आप देखो कि per capita milk production कितना है उसके साथ साथ जो है वो आप देखो कि कहां कहां sheep breeding farms है उनमें एक rams जो sheep का ही एक species है उसके लिए जो farm बना है center बना है breeding center बना है वो कहां पर बना है अंगोरा rabbits के जो centers है वो कहां कहां है तो यह information जो आप लोग को थोड़ा सा memorize करना पड़ेगा चले अगला आज ये total forests की बात करें तो इस time पर या total जो हमाचर परदेश का area या जो forest area है वो 37,947 स्केर किलोबीटर है मतलग पूरे हिमाचर परदेश के area का 68.16% बट unfortunately जो reality में forest cover हमारा बचा है मतलब जैसे for example एक area है जिसको forest area declare के लेकि उसमें पेड़ नहीं है पेड़ कर चुके है तो reality में जो forest हमारे यहां पे मौझूद है वो total हमारा सिर्फ 28.60% है यह सब लोग ध्यान रखना total जो forest area है वो आपका 68.16 है लेकि उसके अंदर जो forest cover आपको देखने को मिलेगा forest cover देखने को मिलेगा वो forest cover आपका है 28.60% तो यह बहुत ज़्यादा एक problem का जो है वो आपका कारण है और हमारा जो forest department है उसने प्लैन किया अब देखो यह याद रखेंगे सब लोग कि forest department के अंदर total forest cover जो हमारे रज्ये के अंदर जो इस particular time पे 28.60% है उसको हम लोग कब 30% या 2030 तक कितना percent increase करने का target है वो target आपका है 30% का क्योंकि जो sustainable development goals है अगेन इसको पिछले lecture में भी देख चुके हैं budget में भी हमने थोड़ा सा discuss किया था तो sdg जो है उनको achieve करने के लिए आपका total area का forest cover देया जाना forest area और forest cover दोनों डिफरेंट चीज़ है तो total forest cover आपका 30% होना चाहिए 2030 तक आते यही हमारा forest department का जो है वो एक तरह से main target है इसके साथ साथ जो है वो supreme court ने allow कर दिया हुआ है कि जो आपका silvy culture felling है जिसमें आपका खैर है चील है और चीर जिसको आप चील के पेड़ बोलते हो चीर जिसको वैसे English में चीर भी कहा जाता है तो उसको जो है वो काटना allowed है जो कि supreme court के directions के अंदर ही काटा जा रहा है यह आपका नूरपूर ranges में है भरारी ranges जो बिलासपूर में है और ponta साहिव के अंदर जो ponta ranges है वहाँ पे जो वो supreme court में इसको अलॉग किया है तो यह कारण है वहाँ पे तीन द्यान अतना कि supreme court ने कौन-कौन से पेड़ों को अलॉग किया है कटने के लिए खैर है चील है और साल है और कौन-कौन किसी जगाओं के उपर किया है यह आपका किया है इन्होंने नूरपूर में भरारी में और अगला देखिए अगला आपका जो forest conservation से related schemes है वो कौन-कौन सी है देखो यह जो specific schemes है यहां पे जो है वो मैं बता देता हूं आपने कौन-कौन सी चीज़ों को study करना है सबसे पहली scheme आपकी है सामुदायक 1 समभर्धन यूजना इस scheme का simple सा असान भाशा में बता बता देता पता चलता है सामुदायक 1 समभर्धन यूजना कि जब पूरा समुदाय पूरी community जो है वो forest के conservation को improve करेगा forest cover को increase करने में help करेगा यह उस scheme का main objective रहेगा दूसरा आ जा गया विद्यारती 1 मित्र यूजना विद्यारती 1 मित्र यूजना का simple सा मत्री है कि बच्चों के अंदर forest से related या natural conservation से related जो बीज है उसको बोया जाए ताकि बड़े होके वो पेड़ों को ना काटे और तुम लोग देखना हमारे हाँ पर school level के उपर भी जो है वो हर साल में एक दो बार जो है वो आपकी activity होती है जहाँ पर जो forest या जो हमारे पेड़ बगएरा जो बच्चों से ल जागरित हो उसके बाद आपका जाएगा देट इस वन समरिद्धी जन समरिद्धी योजना जो वन समरिद्धी जन समरिद्धी योजना है इसका simple सा मतलब है देखें जो अगर आप I think आप सब लोग गाउं से बिलॉंग करते होंगे या आपको पता है कि गाउं में जो के लिए यूज किया जाते हैं गाउं में जो पेड हैं वो आपका एनरजी के लिए यूज किया जाते हैं जिसमें तुम लोगों ने देखा होगा कि जो पुराने गाउं के जो चुले होते थे वहां पे लकड़ी को ऐसे फ्यूल जो था वो यूज किया जाता था जो आपके पेड़ है वो एक तरह से तुम्हारी जो recreation need है उसको भी satisfy करते हैं clear तो पेड़ जो है उनका non timber purpose मतला लकड़ी के अलावा जो बाकी purpose है कि लोगों को जो है वो जागरूख किया जाए कि देखे पेड़ जो हो तुम्हारे ले कितने महत्वपूरण है क्योंकि तुम लोग देखना आजकल भी जो तुम लोग देखते होंगे कि तुम्हारे गाओं में या तुम्हारे शहर में तुम्हारे घर में और इस ताइम पर आइधिंक तुम घर पे यही देख रहे होंगे और हो सकता है तुम पैसे कुछ लोग ये काम कर भी रहे हों कि शाम को जाके जो है वो पेड़ से काट लिया, करयाले जिसको दुम कहते हैं, उसमें से जो है जो है वो चारा जो है वो पशुओं के लिए दे लिया, ठीक है, तो बिसिकली जो वन समरिद्धी, जन समरिद्धी हो जाना है, ये साथ डिस्टिक्स में पहले इंप्लिमेंट किया जाएगा इसमें जो आपके नॉन टिंबर फॉरेस्ट प्रोडक्ट से उनको बेचा भी जाएगा अगें जो मैंने कॉमर्शल पॉपस के लिए बिरोजा का एक्जामपल दिया था बाकी तो मैं सिर्फ एक जर्नल पॉपस के ल है वहां पर मौनसून के दौरान या विंटर सीजन के दौरान जो है वो एक अपने घर की लैंड के उपर या सरकारी जमीन के उपर जिसको अब शामलायत कहते हैं वहां पर लड़की के नाम पर जो बूटा लगाएंगे क्लियर है और यह स्कीम जो थी वो 2019 में प्रपेर की यह दूनों इससे परपस सॉल्व हो गए इससे तुम्हारा फॉरेस्ट कभर के उपर का परपस भी सॉल्व हो गया कि पेड़ लगा रहे हो फॉरेस्ट कभर इंक्रीज हो रहा है और उसके साथ साथ जो है वो जो तुमारी वोमन जो आप तुमारी सेक्स रिश्यों इमाचल के साथ वो इंक्रीज होगा और हिमाचल परदेश जैसा रज जो कि अभी भी कही न कहीं जिसको हम लोग एक सेनेटिक ब्यूटी के लिए जानते हैं अगर हम इसको बचाना चाहते हैं अगर हम चाहते हैं कि आसे 10-15-20 साल के बाद इसके हालात वैसे ना हो जाए जहां से बंदगी है वो अच्छी है तो उसको लिए तुम लोगों को निच्चर से प्यार करना पड़ेगा यह चलिए बहुत चलिए आगे चलते हैं next देखें forest conservation के लिए climate change के impact को mitigate करने के लिए ecosystem को develop करने के लिए दो प्रोजेक्ट्स हैं दोनों के उपर या जो पहले वाला प्रोजेक्ट है इसके उपर दो-तिन साल पहले exam में question पूछा जा चुका है और यह economic survey में हमेशा इस project को जो को mention किया जाता है देखें एक आपका project है forest ecosystem climate proofing project तो climate proofing project जो है वो इसका simple सा मतलिय है कि जो climate change के impact है उनको किस तरह से mitigate किया जा सके और जो forest से निकलने वाले product हैं उनको किस तरह से जो communities forest के उपर dependent जैसे मैं थुछ दिर पहले example भी दे रहा था उनको जो है उसका पूरा proper benefit जो परदान किया जाए तो इस specific project को जो fund किय है वो आपका German developmental bank ने किया है तो पहला सवाल तो आएगा आगे मैं बताता हूँ कि जो आपका सवाल दोतिन साल पहले पूछा था था पर पहला इस specific project को जो fund किया है वो जर्मन डवल्बन्ट बैंक ने किया है दूसरा इस specific project को जो implement किया गया है वो दो districts के चमबा के अंदर कांगडा के अंदर। तीसरा इस स्कीम को जो लॉच किया गया वो 2015-16 में किया गया साथ सालों के लिए इस स्पेसिफिक फंड को जो परदान किया गया और इस फंड में जो शेर है वो 85.10 परसुट शेर जो है वो जर्मन डेवल पेंटल बैंक का है। और 14.90% शेर जो है वो तुम्हारा रज्य का है तुम्हारी स्टेट का है तो सवाल यहां से देखो क्या था बाकी सवाल पूछे जा सकते हैं जो मैंने डिस्कस किया सवाल था कि हिमार्चर परदेश फरेस्ट इको सिस्टम क्लाइमेट प्रूफिंग प्रजेक्ट जो है तो कौन कौन से दो डिस्टिक्स के अंदर लॉंच हो रहा है तो वो दो डिस्टिक्स आपकी हैं फर्स्ट इस ओर चंबा और सेकंड इस ओर कांड़ा और अब पूछा जा सकता है हो सकता है तो पॉस्पिल लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट क्या है कि यहां पर भी जो फॉरेस्ट न को कंजरू करना है जो जो डिपेंडनेंट कॉम्मिनिटीज है उनके लिए अगर तुम फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज करोगे तो अब बीसे बात उनके ज्यादा रिसूर्स बिलने शुरू हो जाएंग के लिए लाउंच हुआ है दूसरा इस स्पेसिफिक प्रजेक्ट का जो फंडिंग प्रदान किया है वो आपका किया है जापान इंटरनाशनल कॉपरेशन एजनसी ने तीसरा इसका जो फंडिंग पैटरन है वो पुराने वाले से थोड़ा सा डिफरेंट है यहां पे 80 परस इसको लाउंच किया गया है तो इसको लाउंच किया गया है तो इसको लाउंच किया गया है बिलासपूर में इसको लाउंच किया गया है कुलू में इसको लाउंच किया गया है मंडी में इसको लाउंच किया गया है शिमला में इसको लाउंच किया गया है किनौल, लॉल्स पीटी पांगी और भरमॉल दों की चमबा डिस्टिक्स के अंदर है और साथ में दिहान रखना इसका जो आपका हैड़कॉर्टर है वो कुलू शामशी में है अगेन डिस्टिक कहां पे है तुम्हारे कुलू और इसका जो प्रजेक्ट ऑन सोर्स सस्टेनिबिलिटी एंड क्लाइमिट रेजिलियंट रेइन फेड अग्रिकल्चर सेम वाटर प्रडुक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए अग्रिकल्चर को डबलब करने के लिए तो यहां पे आपका गेन 80% वर्ल्ड बैंक का फंड रहेगा 20% जो हो तुम्हारे हिमाचल परदेश का साथ साल के लिए जो है वो इस स्पेसिफिक प्रजेक्ट को लाँच किया गया है यह प्रजेक्ट जो लाँच किया जाएगा वो आपका 900 गराम 25 में किया जाएगा जो तुम्हारे शिवालिक हिल्स में मेजूरिटी में जो है वो आपके सिचुएटेड है या तुम्हारे मि include किया जाएगा अब असान भाषा में समझा देता है थोड़ा complicated हो गया देखिए असान भाषा में क्या है कि अब हमारे हिमाच्चल में काफी ऐसे एरियाज है जहाँ पर agriculture नहीं हो सकता है तो जहाँ पर agriculture नहीं हो सकता है वहाँ पर और क्या practice हो सकती है वहाँ पर तुम लोग जो अगरिकल्चर को जादा तवज़ो दे सकते हो वहाँ पर तुम irrigation लेके जा सकते हो तो कही ना कहीं जो world bank के द्वारा यह specific आपका जो project है इसका main orientation main objective यही है कि जो rain fed agriculture है उससे related जो problems है उनको कैसे address कि जाएगा क्यों rain fed agriculture आपका बारिश के उपर dependent है rain fed का जो सबसे best solution तो र provide कर दो तो कहीं ना कहीं जो unpredictability of agriculture है वो reduce हो जाती है पर अगें nature बारिश के अलावा तुम्हारा hail storm है तुम्हारा तुफान चल रहे है तुम्हारा बारिश इवन नहीं हो रहा है या तुम्हारे जो pests हैं तुम्हारी disease हैं बहुत सारे factors हैं जो कि agriculture के उपर impact डाल सकते हैं तो क रहे ही ना कहीं यहां पर तुम लोग rain fed agriculture को promote करोगे विद्धी हल्प वर्ल्ड बैंक का किन याद क्या रखना है कितनी पंचायत में project launch हो रहा है क्या funding का pattern है कितने साल के लिए है कितना area रहा है इसके अंदर बस यह बाकी कैस का objective है परस्पेक्टिव है यह objective वगारा जो है लोगों के लिए relevant है जब तुम means बगारा की preparation कर रहे होंगे अब देखिए यह सारे का सारा जो वो तुम्हारा share है GVA का इसको हम लोगों ने जो है वो last lecture के अंदर discuss कर लिया था concept हमने की what is the meaning of GVA तो यहां पर जब उस पूरे को आप सिर्फ यह वाला याद रख लेना यह है क कि GVA का agriculture का कितना share है, crops का कितना share है, livestock का कितना है, forestry का कितना है और fisheries का कितना share है तो यह specific information यह specific data जो है इसको आप लोग मेमराइज कर सकते हो चलिए next आपका आजाएगा that is regarding the water resources, देखें, अब total देखो, सब लोगों को पता है आप लोगों को कि हिमाचल परदेश के अंदर जो total geographical area है, वो है 55.67 lakh hectare उसके अंदर जो 5.87 lakh hectare है, वो net zone area है, जहाँ पे हम crops को सू करते हैं, हिमाचल परदेश के अंदर जो probability है कि approximately कितने lakh hectare तक जो है, वो हम लोग एक तरह से provide कर सकते हैं, irrigation, वो आपकी है 3.35 lakh hectare, clear? और अभी तक जो है, 2.80 lakh hectare land जो है, वो इसके अंदर आ चुकी है, तो देखें यहाँ पे लिखा हुआ है कि कितना जो total number of habitations है, 54,469 जो है वो आपकी total habitations है, इसके साथ जो है वो अगर मैं habitation की बात करें कि total habitation जहाँ पे 100% population coverage जो है वो आपकी irrigation के अंदर आ चुकी है, वो prohibitation जहाँ पे 0 से लेके 100% तक आई है, वो आपकी 36.62% है, clear? अब next देखिए, अगर मैं irrigation की बात करूँगा, अगर मैं irrigation की बात करूँगा, तो irrigation से related जो तुम्हारे projects है या कुस specific schemes है, जो news में है उसको हम लोग जो है वो एक तरह से देख लेते हैं, सबसे पहले तुमारी scheme है hand pump scheme, बस इतना याद रख लेना, कितने hand pump तुमारे राज्य में बने है, पूछा जा सकता है, थोड़ा सा मत्तब ज्यादा factual है, लेकिन हम लोग को इस तरह से prepare रहना है, दूसरा आ जाएगा, major irrigation project, देखो, पहले एक बात सुनो, तीन तरह के तुमारे irrigation projects होते हैं, एक तुमा हेक्टेर से जादा area होगा, वह हो रहेगा, आपका major irrigation project, जब 2000 से लेके, 10,000 के बीच में रहेगा, उसको हम लोग कह देते हैं, that is your medium, medium में तुमारा होगा, 2000 से लेके, एक 10,000 hectare के बीच का area, उसके बाद अगर मैं minor irrigation project की बात करूँगा, तो minor irrigation project होते हैं, जो area तुमारा लेत area या ऐसा project जहां पे 10,000 hectare से जादा area सिंचाई के अंदर या irrigation के अंदर आना है, medium जहां पे 2000 से लेके, 10,000 hectare के बीच का area आना है, minor जहां पे 2000 से कम hectare के बीच का area आना है, तो हमारे यहां पे जो major irrigation project है, वो आपका है, शहा नहर जो की कांगडा डिस्टी के अंदर की major irrigation project है, और इसके अंदर जो total land है, वो आपकी है, 15,287 hectare, अगर मैं medium irrigation project की बात करूँगा, तो हमारे यहां पे काफी medium irrigation project है, कुछ medium irrigation project complete हो चुके हैं, और कुछ medium irrigation project शर्मन के ओपर काम होना शुरू हो चुका है, जो काम होना शुरू हो चुका है, वो तो हम लोग शायद budget के अंदर discuss भी किये थे, अगर आप लोग को थोड़ा से याद रहेगा, अगर मैं medium irrigation की बात करूँगा, तो एक तो तुम्हारा विलासपुर के अंदर आ गया, चंगर, जो 2750 hectare के आसपास है, एक तुम्हारा जो है, वो आपका आगया सिधाथा, जो आपका कांगडा के अं मंडी के अंदर है, तो इस पटिकुलर टाइम पर ये तो तुम्हारे प्रोजेक्ट है, वो जो हो गया है, इस ताइम पर तो तुम्हारे प्रोग्रेस में है, एक तुम्हारा है फिना सिंग, तो फिना सिंग जो है, वो फिना सिंग तुम्हारा जो प्लांट है, वो आपका ह नूरपुर के अंदर गांगड़ डिस्ती के अंदर है और अगला तुम्हारा जाएगा नदान आप लोगो पता है निदान कहां पे तुम्हारा अंदर तो फिना सिंग नूरपुर में आगया नदान जो है वह आपका हमिरपुर में आ गया यह दो प्रजेक्ट जूब अंडर आपके इस टाइम पर चल रहे है तो आप लोग नब थोड़ा सा ध्यान रखना है कि major तो एक ही है उसका याद रख लेना नाम और minor जोग आपके 4-5 है तीन हो चुके है तो आपके under execution है Next देखिए यह अगेन थोड़ा सा information है इसको आप लोग रीड कर लेना प्री के लिए बहुत रहे हैं नहीं है लेकिन फिर भी मैंने डाल दिया आप लोग इसको थोड़ा सा ध्यान रखना इसके बाद देखिए Next आपका जाएगा climate change climate change के उपर state knowledge cell on climate change बने हैं जहां पर वो assess कर सके कि कुछ specific rivers के उपर climate change का impact होने वाला है क्या उनमें flooding बहुत जादा हो जाएगी या उनमें पानी नहीं आएगा तो इस particular time पे चार districts के अंदर जो है वो climate change का क्या impact पड़ेगा ब्यास river के उपर और वो ब्यास river basin जिन चार districts के साथ linked हैं वहां पे जो है वो उसको study कर रहा है कि what is impact of climate change what will be the impact of climate change on these four districts जो की ब्यास के साथ directly or indirectly related है एक आपका है कुलू, मंडी, हमिरपूर and कांगड़ा बदे छोटा सा दियान रखना है कि जो आपका state knowledge cell है जो इस particular time पे climate change के साथ associated है वो कौन से चार चार districts के लिए काम कर रहा है वो चार districts तुमारी है कुलू, मंडी अब देखेएर eco villages का मत्तब रहेगा कि जो villages जो ecologically sustainable हों मतलब वहां पे कोई बहुत जादे infrastructure ना बनाए जैसा गाओं आपका बना है उसी गाओं में जो वो tourism को एक तरह से promote किया जाए दूसरी चीज क्या है कि कही ना कहीं आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा जैसे यहाँ पर लिखने है तू रड्यूस दी इकोलोजिकल फुट्प्रिंट बाई एज मच फिफ्टी परसेंट एकोलोजिकल फुट्प्रिंट का मतलब क्या है जैसे फॉर एजांपल इस मालो तो एक daug को विलेट का बनाने का में बच्टीव यही रहिए कि किस तरह से उन स्पेसिफिक विलेजिज के आगए जो आपका इकोलोजिकल फुट्प्रिंट है जो डिमांड और सपॉप्लाइए में मिसमैच है असान भाशा में कि तुम लोगों ने रिसूर्स को exploit नहीं करन तुम्हें लगाने हैं और उसके साथ पेड़ों के जो बाक्की फाइदे हैं जो नॉन टिंबर प्रोडक्ट से उनके हैं उनको अपने लिए जो है वो यूटलाइज करना है या यूज करना है तो इसके लिए जो है वो टोटल 11 विलिजिज एडेंटिफाई कीजिए है नेक्स आजाएगा डेट इस सेटिंग अप ऑफ बायो मिधनेशन प्लांट एट कुफरी के अंदर जो है वो तुम्हारा जो हावर हॉस्डंग है या जो बायो डिगरेबल वेस्ट है उसके किस तरह से जो है वो आपका मिधेन गैस को प्रोड्यूज किया जा सके वो तुम्हा जो हमने अभी तक डिसकस किया वहां पर यूटलाइज कर सकते हो पस यह ध्यान अखना कि बायो टेकनोलोजी पॉलिसी जो हो कब लॉंच हुई है वो लॉंच हुई है आपकी 2014 में इसके अलावा एक आपकी स्कीम है जिसमें लिखा गया है कि जो आपके प्लांट्स हैं वेल बैसे जो डैम्सु क्रोस ढौँड फूल की तरह ही दिखता लेकिन कहीना कहीनका जो यूज है वह केहना गें मैडिसिनल भी है तो इन 2 जो आपके आपके प्लांट्स है दई वेलिरीना कॉट्ध डैम्सु क्रो sans इनको इस तइम पह दो रिजिसिस्टर सुसाइटी जो है इंड्स्ट्रव यूनिट्स कितने हैं 54,310 इंड्स्रील उनिट्स है। इन में से लार्ज इंड्स्रील इउनिट्स कितने हैं 140 मीडियम स्केल उनिट्स कितने हैं 628 साथ में अभी तुम लोगों ने देखा था ची पहले हिमाचल परदेश में जो investor meet tweet उसके बाद इन लोगों ने देखा कि कितने लोग जो हिमाचल प्रदेश के अंदर invest करना चाहेंगे तो हिमाचल के बाद शिमला में एक ceremony organize की थी जिसमें आपके home minister भी आये थे तो वहाँ पे जो है वो 251 प्रोजेक्ट जो मैं announce किये गये हैं 13,600 क्रोड रुपीज के अगला आ गया that is your मुख्यमंतरी स्वाब लंबन यूजना देखो मुख्यमंतरी स्वाब लंबन यूजना असान भाशा में मतलब स्वाब लंबन का मतलब होता है self dependence self employment तो हमारे रज्य के अंदर जितने भी लोग जो 18 से लेके 35 साल के बीच में हैं वो अपना business शुरू करने के लिए अपने लिए खुद employment generate करने के लिए सरकार से loan ले सकते हैं सरकार जो है वो उन लोगों को 40 लाग तक का loan देगी अगर मालो कोई male 40 लाग का loan ले रहा है मुख्यमंतरी स्वाब लंबन यूजना के अंतरगत तो वो male जो है वो उसको 25 परसेंट सबसेडी सरकार के दोना परदान की जाएगी अगर female ले रही है कोई loan इस particular scheme के अंदर तो उसको 30 परसेंट सबसेडी जो है वो परवाइड की जाएगी अगर video ले रही है उसको 35 परसेंट सबसेडी जो है वो परवाइड की जाएगी तो यहां पर यह बताया गया कि कितना पैसा sanction हुआ 27.94 करोड शायद यह जो information मैंने आपके साथ डिसकुस की यह ज़्यादा relevant है नेक्स आगया देट इस सीरी कल्चर इंडस्ट्री तो सीरी कल्चर के बारे में आप सब लोगों को पता होगा सीरी कल्चर जो है वो इट बेसिकली डीविटी प्रोडक्शन ओफ सिल्क तो हमारे यहाँ पे जो है वो 14 सिल्क यार्न रीलिंग यूनिट्स जो सिल्क के धागे मनाने वाले कंपनीज हैं यूनिट्स हैं वो आपकी सेट की गई हैं कांगड़ा में बिलासपुर में हमीरपुर में मंडी में उन्डा में और सिर्मौर में जिसको सरकार में साहित अद वाद में यूज करके हम यार में द्रेड बनाते हैं ठीक है इनको बाद में हम लोग यूज करके यार में ध्रेड बनाते हैं वह आपके इंदर रहेंगे तो बस इसमें ज्यादा रेलेवेंट है कि कहां कहां जो हो सरकार की साहिता से खोली गी है कि राज्यों में और कितने टन के तुमारे सिल्क कूंस बने हैं वो भी तुम लोग यहां पर मेंचन कर सकते हो नेक्स आ जाओ इंडस्ट्री अगर इंडस्ट्री की बात की जाए तो हिमाचिल परदेश का जो 2011 का सेंसस है उसके एकॉडिंगली 30.05% of total population of हिमाचिल परदेश is classified as main workers 21.80% as marginal workers and rest 48.15% as non workers अब यहां पर सवाल आएगा कि main workers marginal workers और non workers में difference क्या होता है देखो non workers तो भूजा जो जिनके पास कोई काम ही नहीं है marginal workers और main workers में difference क्या है main workers वो workers हैं जिनके पास एक साल में 6 महीने या 6 महीने से जावा का का काम है marginal worker वो worker है जिनके पास less than 6 month काम है एक साल के अंदर मार्जिनल है इसको टोटल मिलाके आपके वजाते हैं 57.93 पसेंट तो हमारे यहां पर जो में मार्जिनल एंड नॉन वरकर्स हैं एस्पेशली वुमें जादा है नॉन वरकर्स में तो यह इस तरह से केटिकराइज है उसके बाद आजिए जैडिस मिनिममम वीज याद रखोग है यह देज धाई सो रुपया 250 रुपीज नेक्स देख लीजे आपका इम्प्लाइमेंट से रिलेटेड जो है वो आपके जो कुछ प्रोग्राम्स है तो जैसे स्पेशल एम्प्लाइमेंट एक्सचेंज फॉर स्पेशली एबल्ड जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं केंड इसको बुनाया गया था बैसे बहुत पुरानी बात है 1976 से उसके बाद आपका है एंप्लाइए इंशुरेंस एंड प्रॉविडेंट फंड स्कीम तो यहां पे कुछ स्पेसिविक जगाएं लिखें कहां कहां जो है वो आपके यह एडियास कहां कहां इंशुरेंज जो आप हजार रुपिया जो है वो अनेंप्लाइमेंट अलाउंस के रूप में जो है वो सरकार के दोरा परदान किया जाएगा और जो आपके पर्मेनेटली फिजिकली चैलेंज लोग है उनको पंदरा सो रुपिया जो है वो अनेंप्लाइमेंट अलाउंस के रूप में हर महीने प कास निगम इसका सिंपल सा मतलब है कि हिमाचिल परदेश के अंदर जो लोग है उनका skill development जो है वो किस तरह से की जा सके तो उसी लिए जो है वो skill development allowances scheme जो है वो सरकार के दोरा launch की गई है जिसमें again more or less जो तुम्हारा allowance है वो जो है वो दो साल के लिए प्रदान किया गया same वैसा ही है जैसा unemployment allowance है जिसमें जो है वो एक हजार रुपया पर महिने दिया जाएगा और उसके साल साल पंदरा सुर रुपया जो permanently physical challenge दोग है उनको जो है वो दो साल तक सरकार के दोरा प्रदान किया जाएगा इसके बाद लास्ट हमारा topic आ जाएगा जो शायद सबसे ज़्यादा relevant है exam point of view से वो आपका है that is regarding the hydro power देखे हिमाचल परदेश का जो total hydro power estimation है वो है 27,436 megawatt 27,436 megawatt clear उसके बाद जो आपका इस particular time पे जिसको हम harness कर सकते हैं वो आपकी है 24,000 लेकिन आज के time पे जो total harness की जा चुकी है वो है 10,996 megawatt फिर से बोल रहा हूं total capacity है 27,000 जिसको हम harness कर सकते हैं वो है 24,000 कितनी harness की जा चुकी है वो है 10,596 अब इसमें अलगलग sector का अलगलग contribution है सबसे पहले देखें HPS EBL HPS EBL का मतलब है हिमाचल परदेश State Electricity Board Limited इसकी total capacity है 487 megawatt second देखा जाए HPPCL that is हिमाचल परदेश Power Corporation Limited 165 अगला है Central और Joint जिनका सबसे ज़्यादा share है वो है 7,457 हिमुर्जा State या private हिमुर्जा State का है 2.37 यह हिमुर्जा basically जो है वो renewable energy के उपर ज़्यादा focus कर रही है हिमुर्जा प्राइवेट जो हो 313 और प्राइवेट बाकी रहेगे आपके 2010 और हिमाचल परदेश का share है 169 megawatt तो total कितना आगे तो महरा power harness हागी 10,596 तो यहाँ पर यह याद रखते हैं कि कितना है उसके बाद अगर हम बात करें HPSEB के जो प्रोजेक्ट से हैं जिमाचल परदेश से स्टेट electricity board के जो प्रोजेक्ट से वो कौन-कौन से हैं एक प्रोजेक्ट आपका जाएगा उहल उहल आपका ब्यास नदी मंडी उसके बाद आपका जाएगा सैक ओट यह आपका जाएगा चंबा में बैरा, रावी की जो टर्ब्यूटरी है उसके बाद आपका हेल आ जाएगा चंबा में राइसन आपका जाएगा चंबा में टिकर आपका कुथर जो है वो आपका जाएगा चंबा में, clear है तो ये specific जो आपकी HPS EBL के जो है वो कुछ power projects है और यहाँ पर यह दियान रखना सबसे important है यह वाले line कि कौन-कौन सा जो power project है यह पूछा जाता जाएगा कि कितनी capacity है उहल की कितनी है, सैकोट की stage 1 की, 2 की, देवी कोठी की कितनी है, हेल की कितनी है, राइसन की कितनी है टिकर की कितनी है, कुठार की कितनी है, इसके बाद आपके HPP CL के project आजाएंगे, हिवाचिल परदेश power corporation के, ठीक है, clear तो जैसे आपका पहला तो है integrated kashang, तो kashang तो आप सब लोगों को पता ही है, kashang जो है वो आपके सतलूच की tributary है, कि नौरडिस्टिक के अंदर सबसे important चीज़ है, इसकी capacity क्या है, उसके बाद आपका जाएगा Sanj, Sanj जो है वो आपकी कुलू में है, Sanj जो कि आपकी ब्यास की tributary है, total capacity कितनी है, 100, उसके बाद आपकी आजाएगी, सावरा कुडू, सावरा कुडू जो है वो आपका पबर, पबर जो की, तुमारी यमुना की tributary है, और यह कहाँ है, तुमारी शिमला डिस्टी के अंतर, इसकी total capacity है, 111 उसके बाद आगी, शौंग्डूम, कर्चम सतलुज, किन्नौर, 450 मेगावाट, उसके बाद आगी है चंजु एंड डियॉथल, 78 आ जाएगा चंबा, चंजु नाला, जो की बैरा रीवर की tributary है, अगे बैरा जो की आगे, रावी के साथ मिलेगी, 78 उसके बाद आपकी आगी, रेनुका जी जो अब आपकी गिरी, सिर्मौर 40 मेगावाट, उसके बाद आपकी आगी, सुरुगनी, सुंदुला सियूल नदी, जो की चंबा में, रावी की tributary है, उसके उपर, 48 मेगावाट, उसके बाद आगया, धंबारी सुंदा, धंबारी सुंदा, पबबर नदी के उपर, जो की शिमला में है, 70 मेगावाट, उसके बाद आपका आगया, थाना जो की मंडी डिस्टिक में है, उसके बाद आपके आगया, नक्थान, जो की पारवती नदी, कुल्लू, 460 मेगावाट, उसके बाद आपके आगया, किशाओ, किशाओ आपका आगया, सिर्मोर में, टॉंस रीवर के उपर, ये बिसिकली, उतराखंड और उसके बादरी को जो आपको शेर करता है, जो आपका 660 मेगावाट करा गया, के लिए तभी तो दिखा रहें, आपे इंटरस्टेट एगरिमेट, अब देखो यार, ये तुम्हारे एक्जाम के लिए जो इंपॉर्टन टॉपिक्स थे, उनकी में इंपॉर्टन थी, देखे बीच बीच में मैंने कुछ स्लाइड्स को बहुत जादर डिटेल में नहीं डिस्कस किया है, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ली वो प्रीम है, उतने जादा रेलिवें न तब तक के लिए, ठैंक यू, तन्यवाद